मोटापे का वाहिद इलाज बगैर किसी दवा और एक्सरसाइज के एक घंटे में 500 ग्राम से लेकर एक किलो तक वजन कम किया जाएगा। नई टेक्नोलॉजी के जरिए ट्रीटमेंट किया जा रहा है SPS slimming and beauty clinic में। इस इलाज से आपको किसी भी तरह के साइड इफेक्ट्स भी नहीं होंगे। कलर इंप्रूवमेंट, पिंपल्स और डार्क सर्कल्स के लिए भी आप आ सकते हैं SPS slimming and beauty clinic, Hyderabad, Abids beside Agarwala sweet house. Screen पर दिए गए नंबर्स पर कांटेक्ट करें।
अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद अब्दुल हकीम। आइए देखते हैं आज का ये खबरनामा।
लगवाई। मगर मैं ये मुसलमानों से कहना चाहूँगा कि केसीआर साहब यहाँ पर एक मैसेज देना चाह रहे थे कि मैं आज चाहूँ तो वक्त के बादशाह को रोड पे, मेट्रो के पिलर पे उसकी फ़ोटो निज़ाम सरकार की लगाऊं और जो मुल्क का गद्दार है, जो अंग्रेज़ों का ग़ुलाम था, उसकी फ़ोटो मेरे स्टेट के, हिंदुस्तान के सबसे बड़े म्यूज़ियम SALARJUNG MUSEUM में लगाऊं। ये एक बहुत ही ज़्यादा अफसोस वाली बात है और आपको ये जान लेना चाहिए कि पिछले मैंने चार से पाँच साल पहले मैंने SALARJUNG MUSEUM का दौरा किया था। जब उस वक्त वहाँ पर जो सामान था, आज उसमें से मेरा पर्सनली ओपिनियन 20 टू 25% सामान बाकी है, बाकी सारा सामान वहाँ से गायब हो चुका, ख़त्म हो चुका, उसको स्टोर रूम में मुंतकिल कर दिया गया। अब स्टोर रूम से वो सामान को पूरा स्क्रैप में डाल दिया जाएगा। जिस वहाँ पर आज SALARJUNG MUSEUM में निज़ाम सरकार जिस जो पलंग इस्तेमाल किया करते थे, वो ना तो पलंग है, ना तो उनके खाने के बर्तन है, ना उनके फर्नीचर है। कई चीज़ों को स्टोर रूम में मुंतकिल कर दिया गया। जब हमने वहाँ के स्टाफ से बात की तो वो स्टाफ ने बताया कि सारा तकरीबन सामान स्टोर रूम में है। मैं आज से अगर आपको 10 साल पहले ये बात कहता कि देखो आने वाले हालात बहुत ख़राब है, आने वाले 10 साल में SALARJUNG MUSEUM में, में सावरकर की फ़ोटो लगाई जाएगी, तो आप में मुझे पागल करार देते, मेरी बात पर हंसते कि SALARJUNG म्यूज का म्यूज़ियम है, इसमें सावरकर की फ़ोटो का क्या लेना देना है। मगर आज मैं आपको ये कह रहा हूँ कि अगर आज हम इस सावरकर की फ़ोटो के ख़िलाफ़ यहाँ पर SALARJUNG MUSEUM में लगाई गई फ़ोटो के ख़िलाफ़ आवाज़ नहीं उठाएंगे तो आने वाले 10 साल के बाद वहाँ पर सावरकर किस पलंग पे रहा करता था, कौन से कपड़े पहना करता था, कौन सी चप्पल इस्तेमाल किया करता था, उस वो कौन से पेन इस्तेमाल किया करता था, उसका वो सारा सामान SALARJUNG MUSEUM में रहेगा। और निज़ाम सरकार का, बहादुर यार जंग ज़फ़र का, टीपू सुल्तान का, जितने लोगों का वहाँ पर आज सामान है वो सारा सामान स्टोर रूम से पुराने सामान को स्क्रैप में मुंतकिल कर दिया जाएगा। आज ज़रूरत है कि हमें इस चीज़ के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाए। तो मेरी Asaduddin Owaisi साहब से और के सी आर साहब से अपील है कि आप इमीडिएट इस चीज़ के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाइए और हम यहाँ के SALARJUNG MUSEUM में से, जो एक हिंदुस्तान का सबसे बड़ा म्यूज़ियम है, इस म्यूज़ियम में से जो सावरकर की फ़ोटो है उसको निकालने के लिए कहिए, वरना इंशाअल्लाह हम इसके ख़िलाफ़ बहुत जल्द बहुत बड़ा एहतजाज शुरू करेंगे। जिस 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 अंदाज़ में हमने कांग्रेस पार्टी की तरफ से उस्मानिया हॉस्पिटल को ना तोड़ने की मुहिम चलाई थी और आज से चार दिन पहले तेलंगाना गवर्नमेंट ने इस बात को अप्रूवल किया है कि हाँ, हम जो है सो उस्मानिया हॉस्पिटल को नहीं तोड़ेंगे और उस्मानिया हॉस्पिटल को वैसी बरकरार रखते हुए उसके बाजू की खाली ज़मीन पर उस नया हॉस्पिटल तामीर किया जाएगा। इस बात पर तेलंगाना गवर्नमेंट का अप्रूवल आ चुका है। ये इस ये इसकी वजह सिर्फ कांग्रेस कांग्रेस पार्टी के की जानिब से हम लोगों ने जो आवाज़ उठाई थी उसका ये नतीजा निकला कि के सी आर को मजबूर होना पड़ा उस्मानिया हॉस्पिटल की पुरानी बिल्डिंग को तोड़ने के डिसीजन से वापस होने के लिए। इसी तरीके से अगर आज आप सावरकर की फ़ोटो के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएंगे तो वो भी मजबूरन इस फ़ोटो को वहाँ से निकालेंगे। इसीलिए मैं कहता हूँ लोगों, मुसलमानों, सी एम के सी आर को पहचानो।
अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपसे ये गुजारिश है, अगर अब तक आप हमारे channel को Subscribe नहीं करे हैं तो सबसे पहले Subscribe कर दीजिए, फिर इसके बाद बेल आइकॉन बटन को दबा दीजिए तो आपको हमारी आने वाली हर वो अपडेट सबसे पहले आपको मिल जाएगी। और Like और Share करना ना भूलें। 7H News, सिर्फ आपकी आवाज़।